एक ढाबा स्टाइल रेसिपी बनाने वाले हैं, एकदम करारी, एकदम क्रिस्पी। और अगर आपको अंडा पसंद है तो डेफिनेटली आपको ये हमारी Anda Kadhi की recipe बहुत पसंद आने वाली है। हे एवरीवन, desi cooking with Ekta में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम बनाने वाले हैं ढाबा स्टाइल Anda Kadhi की recipe, बिल्कुल लटपटी ग्रेवी के साथ, बिल्कुल ढाबा वाला टेस्ट आएगा, बिल्कुल सिंपल सा प्रोसीजर है और घर के मौजूद सामान से हम इसे बनाएंगे और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगा। तो बिना देर किए आज की recipe हम शुरू करते हैं। स्टाइल Anda Kadhi बनाने के लिए सबसे पहले हमने अंडे को उबाल लेना है और उसका छिलका निकाल करके हमें रख लेना है। यहाँ पर हमने अंडे को अच्छी तरह से छील करके ले लिया है और अब हम कढ़ाई को गर्म करेंगे और उसमें हम डाल देंगे तेल। दो से तीन चम्मच के करीब हमें सरसों का तेल डाल देना है। इसमें आप कोई भी तेल का यूज़ कर सकते हैं, मैंने यहाँ पे सरसों तेल ले लिया है। और अब हम तेल को थोड़ा सा गर्म कर लेंगे और एक एक करके अंडे को इसमें डाल देंगे और अच्छे तरह से हमें इसे गोल्डन होने तक फ्राई कर लेना है। आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी करके निकाल सकते हैं अंडों को, बट मैंने इस तरह से हल्के से इसको फ्राई कर लिया है मीडियम टू स्लो फ्लेम पर। अंडों को जब भी ऐसे फ्राई करें तो उसे ढक करके ही फ्राई करें, नहीं तो जो तेल के छींटे आते हैं ना, एक तो गैस भी गंदा होता है और आपको जलने की भी चांसेस रहती है इसमें। तो बहुत ही हिसाब से हमें इसे मीडियम टू स्लो फ्लेम पर बराबर से गोल्डन कर लेना है। और यहाँ पर हमारा अंडा अच्छी तरह से गोल्डन हो चुका है। अब हम इसे निकाल करके सेपरेट कर लेते हैं। तो इस recipe में अंडे को फ्राई करना बहुत ज़रूरी है, जिससे हमारा जो अंडा है ना वो कुरकुरा क्रिस्पी सा थोड़ा सा ग्रेवी में जाने के बाद भी अच्छा सा लगता है टेस्ट इसका। तो आपको इस तरह से इसे गोल्डन कर लेना है। अब हम इसे सेपरेट कर लेते हैं। सेपरेट करने के बाद जो इसमें तेल रह जाएगा उसी का यूज़ हम करेंगे वापस से। अगर आपको कम लगे तो आप इसमें वापस तेल ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर डाल दिया है तीन तेज़पत्ता और इसके साथ हमने दो लाल मिर्च का यूज़ किया है। साथ ही में हम डाल देंगे एक चम्मच के करीब जीरा और इन्हें थोड़ा सा चटकने देंगे और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे प्याज। प्याज को मैंने लंबे स्लाइस में कट किया है, आप इसमें बारीक भी काट करके डाल सकते हैं। डालने के साथ ही आप इसे मिला लीजिए और तीन से चार मिनट में आप इसे गोल्डन कर लीजिए। यहाँ पर प्याज हमारा बहुत ही अच्छी तरह से गोल्डन हो चुका है। तो अब हम इसमें आधा चम्मच के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे और पेस्ट डालने के साथ ही हम इसको फिर से चला करके एक मिनट के करीब पकाएंगे। और जब ये थोड़ा पक जाएगा तब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। तो टमाटर की क्वांटिटी भी हमने एक से दो छोटे साइज़ का टमाटर लिया है। इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट करके आप इसमें डाल दीजिए और इसे भी हम सॉफ्ट होने तक थोड़ा सा पका लेंगे। जब तक हमारा टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए तब तक आप इसे फ्राई कीजिए। गैस का फ्लेम आप मीडियम टू स्लो पर रखिए और धीरे-धीरे इसे पकने दीजिए। इसे ढक्कन हटाइए और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और इस तरह से काटते हुए आपको मिक्स कर लेना है। जो टमाटर है वो थोड़े से मिक्स हो जाने चाहिए प्याज के साथ। तो यहाँ पे देखिए लगभग हमारा टमाटर और प्याज और अदरक लहसुन बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। तो अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो पहले एक बार हम इसे अच्छी तरह से चला लेते हैं, फिर हम इसमें मसाले डाल देंगे।
अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड कर देते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक डालने के साथ ही आप इसमें डाल दीजिए हल्दी पाउडर। आधा छोटा चम्मच के करीब हमने हल्दी पाउडर डाल दिया है और साथ में उतनी ही क्वांटिटी में हम लाल मिर्च ले लेंगे। तो तीखी वाली लाल मिर्च का यूज़ किया है मैंने यहाँ पर। और साथ ही में हम ले लेंगे एक से डेढ़ चम्मच के करीब धनिया पाउडर। और धनिया डालने के साथ आप इसमें आधा चम्मच डाल दीजिए जीरा। जीरा का पाउडर डालिए और साथ में आधा छोटा चम्मच के करीब आपको काली मिर्च का पाउडर भी इसमें डाल देना है। और इसके साथ ही आप डाल दीजिए थोड़ा सा गरम मसाला। आधा छोटा चम्मच से भी कम हमने गरम मसाला का यूज़ किया है। अब इसे हमें मिला देना है अच्छी तरह से और मिला करके हमें इसे सूखा थोड़ा फ्राई कर लेना है पहले। एक मिनट आप इसे फ्राई कीजिए, इसी तरह से सूखा आपको फ्राई कर लेना है और साथ ही में आप डाल दीजिए फ्राई करने के बाद इसमें एक चम्मच के करीब काश्मीरी लाल मिर्च anda kadhi में कलर बहुत ही अच्छा आ जाएगा और इसे भी डाल करके आप मिला लीजिए। और अब आपको थोड़ा थोड़ा पानी डालना है यहाँ पर, पहले इसे आप अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए, फिर तीन से चार चम्मच के करीब पानी डालिए, फिर इसे मिक्स कीजिए। थोड़ा पानी ऐड करते जाइए एक मिनट चलाइए, फिर उसमें थोड़ा पानी ऐड करिए, फिर चलाइए, फिर पानी ऐड करिए। तो इससे क्या होगा कि हमारा मसाला सूखा फ्राई भी होगा और मसाले जलेंगे भी नहीं और बहुत ही अच्छी तरह से ये पक जाएँगे और बहुत ही एक अच्छा सा पेस्ट जैसा ये मसाले बन करके तैयार हो जाएँगे। तो इसी तरह चलाते हुए आपको थोड़ा सा पानी और थोड़ा सा इसे सूखा फ्राई करते हुए पका लेना है। कुछ तीन से चार मिनट में ये बराबर से पक के तैयार हो जाएगा, तब आप इसमें तब आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कीजिए और पानी डाल करके इसे ढक करके आपको छोड़ देना है कुछ चार से पाँच मिनट के लिए। गैस का फ्लेम आप मीडियम टू स्लो रखिए और पाँच मिनट के बाद इसका ढक्कन हटाइए। ये देखिए कितना अच्छा हमारा जो बहुत ही अच्छी तरह से पक गया है, बहुत ही सोना सोना सा खुशबू भी आने लग गया है इसमें, बहुत ही अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। तो अब हम इसमें अपने फ्राई किए हुए अंडे को डाल देते हैं और अंडा डाल करके इसे मिला लीजिए अच्छी तरह से। कुछ एक मिनट के करीब आपको गैस का फ्लेम तेज़ करके इसे फ्राई कर लेना है मसालों के साथ। और जब अंडा पूरी तरह से मसालों में लिपट जाएगा तब आप इसमें पानी ऐड कीजिए। तो पानी आप गर्म भी ऐड कर सकते हैं, ठंडा भी ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर ठंडा पानी डाला है, एक से डेढ़ गिलास के करीब हमने पानी डाल दिया है। तो आप इसको मिला लीजिए और मिला करके इसे तीन से चार मिनट तक मीडियम टू स्लो फ्लेम पर पकने के लिए छोड़ दीजिए। मसाले हमारे पहले पक चुके हैं और अंडा भी बॉईल है तो इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। बहुत ही जल्दी से ये रेसिपी बन जाती है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी अमेजिंग लगती है। आप ज़रूर ट्राई कीजिए। और यहाँ पर देखिए हमने अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लिया और अब हम इसको ढक करके छोड़ देते हैं कुछ चार से पाँच मिनट के लिए। Dhaba स्टाइल अंडा कड़ी बनकर तैयार हो चुका है। आप इसे एक बार मिला लीजिए और मिला करके आपको गैस को स्लो कर देना है और गैस स्लो करने के बाद आपको इसमें डाल देना है गरम मसाला। तो बिल्कुल थोड़ा सा गरम मसाला हम डालेंगे, बिल्कुल एक चुटकी के करीब हमें गरम मसाले का यूज़ करना है। तो यहाँ पर हमने थोड़ा सा गरम मसाला डाल दिया है। देखिए क्वांटिटी बहुत ही कम है, बहुत थोड़ा सा ही हमें गरम मसाले का यूज़ करना है और इसे मिला लीजिए।
फ्राई करने के वजह से ग्रेवी में भी जाने के बाद इसका कुरकुरापन जो रहता है ना, वो रहता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। आप रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए और गैस बंद करने के बाद आप इसमें डाल दीजिए बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो यहाँ पे हमने हरा धनिया डाल दिया है और इसे ढक करके पाँच मिनट के लिए छोड़ दीजिए और पाँच मिनट के बाद आप इसे सर्व कीजिए। तो आप इसे रोटी के साथ एंजॉय कर सकते हैं, चावल के साथ खा सकते हैं। आ, बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी है और जैसे हम हमें ढाबे में आ, मिलता है ना Anda Kadhi, बिल्कुल वैसा ही टेस्ट है इसका। यहाँ पर हमने राइस के साथ Anda Kadhi को सर्व किया है, साथ में हमने सैलेड भी रखा है। बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी है, आप ज़रूर ट्राई कीजिए। और ट्राई करने के बाद अगर मेरा आपको रेसिपी अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन दबाइए जिससे मैं कोई भी वीडियो डालूंगी तो नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। और रेसिपी ट्राई कीजिए और अपने फ्रेंड के साथ और अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ वीडियो को शेयर कीजिए। और यहाँ पर हमारा Anda Kadhi बन के तैयार है। फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। Bye bye.